Blogger के साथ custom domain add करने की जो तरीका है ये नया नहीं है, बट इसके अंदर कुछ माइनर चेंजेस हुआ है और आप सबको पता है कि वेबसाइट के अंदर जो है माइनर चेंजेस बहुत बड़ा चेंजेस लाता है, ठीक है। तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, Blogger के साथ कैसे आप गोडैडी से खरीदा हुआ custom domain को add कर पाओगे या फिर किसी भी जगह से आपने जो है custom domain को खरीदो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि कैसे जो है Blogger के साथ custom domain को add किया जा सकता है।
सबसे पहले तो आप जहाँ से भी कर रहे हो, फ़ोन से करें, कंप्यूटर से करें, तो सबसे पहले आपको एक टैब में जो है Blogger डॉट कॉम को ओपन करना है और यहाँ पे ये साइन इन करना है। और साइन इन करने से पहले यहाँ पे आप सेकंड टैब पे जो है ना आपकी गोडैडी का जो अकाउंट है उसको भी ओपन करके रख लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगेन मैं चलता हूँ यहाँ से Blogger डॉट कॉम के ऊपर और यहाँ से मैं करता हूँ अभी के लिए साइन इन, ठीक है। तो जहाँ से भी आप कर रहे हो ना तो आप दोनों पेज में, दोनों टैब में दोनों चीज़ को खोल के रखिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं यहाँ पे डालूंगा अभी ईमेल आईडी एंड उसके बाद करूँगा यहाँ पे नेक्स्ट, एंड नेक्स्ट हो जाने के बाद आपका यह जो भी ईमेल है उसका पासवर्ड आपको यहाँ पे देना है, जिस ईमेल आईडी से आप यहाँ पे Blogger के ऊपर अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड भी डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद जैसे नेक्स्ट करेंगे तो ये टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बता रही है कि choose a name for your blog. आपकी ब्लॉग के लिए आपकी किसी भी एक प्रकार की नेम चाहिए, चाहे आप खुद का नेम रख सकते हो या फिर आपका जो ब्लॉग का नेम है, जो आपका domain name है उसी को रख सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मेरा domain name को एंटर करता हूँ एंड एंटर करने के बाद जो है नीचे जो नेक्स्ट का बटन आप दिख रही हो ना, तो नेक्स्ट के बटन के ऊपर आपको करना है क्लिक। अब जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। देखिए यहाँ पे अभी तक जो कुछ प्रॉब्लम हुआ, तो चलिए मैं नेक्स्ट करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे इंटर मतलब नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको एक यूआरएल चूज़ करना होगा। अभी के लिए फिलहाल आप यहाँ पे सीधा custom domain add नहीं कर सकते हो। यहाँ पे आपका जो domain name है उसी का फर्स्ट पार्ट को यहाँ पे जोड़ दीजिए एंड उसके बाद डॉट ब्लॉग्स डॉट कॉम के साथ आपको जाना होगा। यहाँ पे नेक्स्ट कीजिए, ठीक है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको बता रही है कि डिस्प्ले नेम आप क्या रखना चाहते हो। यहाँ पे भी आप किसी भी नेम दे सकते हो। मेरे ख्याल से मतलब मेरा रिकमेंड यही है कि आप यहाँ से भी आपका जो domain name है उसका फर्स्ट पार्ट या फिर जो हेड है मतलब जो हेडिंग है उसी को यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि फिनिश का बटन है, उसके ऊपर आप कर दीजिए क्लिक। तो जैसे आप फिनिश के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए अभी देखो यहाँ पे डिस्प्ले नेम भी आप मतलब अपडेट हो चुका है। जैसे आप यहाँ पे फर्स्ट इंटरफेस पे ऊपर आएंगे, एकदम नया नया यहाँ पे Blogger के अकाउंट क्रिएट करें तो आपको दो नोटिस यहाँ पे शो करवाएगा। तो इसको जो है क्रॉस के बटन के ऊपर क्लिक करके इस नोटिस को आप हटा दीजिए। एंड हटाने के बाद यहाँ पे देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे आना है एंड सेटिंग का जो बटन दिख रही है लेफ्ट साइड में, तो सेटिंग के बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखिए बहुत कुछ आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अभी इस इनमें से किसी ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक नहीं करना है, मैं जहाँ कह रहा हूँ आप उसी जगह पे जाइए, ठीक है। देखिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिला है custom domain का, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हो कि बाय ए डोमेन भी है और यहाँ पे आपका जो है domain name एंटर करने का भी ऑप्शन है, ठीक है। बाय ए डोमेन का मतलब कि आप गूगल के पास से डोमेन खरीद सकते हो, बट फिलहाल के लिए मैं गूगल के पास से नहीं है, मेरे पास custom domain जो है गोडैडी से मैंने खरीद के रखा हूँ। तो यहाँ पर मैं उसी custom domain को यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ, ठीक है।
अब पूरा का पूरा कस्टम डोमेन एंटर हो जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे देखिए जो सेव का बटन है, इस सेव के बटन के ऊपर आपको कर देना है क्लिक। अब देखिए जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप वेट कीजिए, जो टैब अभी खुल के आ रही है ना तो उसको सेव मत कीजिए अभी के लिए फ़िलहाल, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए कुछ चीज़ें हैं, इस चीज़ को ना आपको ये कहते हैं डीएनएस या फिर डोमेन नेम सर्वर, तो उसके साथ जोड़ना होगा। गोडैडी के अकाउंट को अभी जो आपने लॉगिन करके रखे थे उस पेज के ऊपर हम लोग को जाना होगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले सी नेम दिखा रही है, ठीक है, एंड उसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू जो डेस्टिनेशन जो है जहाँ पे G H S W Google dot com है, तो ये हम लोगों ने सिर्फ डेस्टिनेशन को ना हम लोगों को जो है सिर्फ कॉपी कर लेना है, यहाँ से लेके यहाँ तक जहाँ पे मेरा ब्लू कलर के है इस जगह को कॉपी करना है और इसको आपको करना है कॉपी, ठीक है। एंड कॉपी करने के बाद आपको यहाँ से जाना होगा आपकी गोडैडी के अकाउंट के ऊपर, यहाँ से आपको जाना होगा आपकी सेकेंड टैब पे और जहाँ पे आपका गोडैडी का अकाउंट खुला हुआ है, ठीक है। गोडैडी अकाउंट के ऊपर आने के बाद यहाँ पे देखिए आपका जो डोमेन है वो आपने यहाँ पे रजिस्टर करके रखा वो यहाँ पे शो हो जाएगा, या फिर राइट साइड में यहाँ पे आपको क्लिक करना है, माई प्रोडक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो आपका जितने भी डोमेन नेम्स आपने एक आईडी से मतलब इन आईडी से यहाँ पे खरीद के रखे हो गोडैडी के पास से, तो यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखो आपको डोमेन नेम शो हो रही है और राइट साइड में डीएनएस का ऑप्शन आ रही है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। और जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी डीएनएस रिकॉर्ड यहाँ पे शो हो जाएगा कि क्या क्या डीएनएस रिकॉर्ड आपके सामने अभी है। तो फिलहाल कुछ इस टाइप के इस टाइप से ही आपके सामने ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले सी नेम है एंड उसके बाद जो डब्ल्यू डब्ल्यू और उसके बाद जो एट the rate जहाँ पे है उसके एकदम राइट साइड में जो एडिट का सेक्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए होस्ट जो है डब्ल्यू डब्ल्यू रहने दीजिए, पॉइंट्स टू जो है ये एट द रेट को आप हटाइए, ठीक है। इन बॉक्स में से आपको एट द रेट को हटाना होगा। एंड ये देख सकते हो कि मेरा कंप्यूटर वाला मोबाइल है, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से कीबोर्ड को मेरे को लाना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं करूँगा जिसको मैंने अभी कॉपी किया था उसको मैं करूँगा पेस्ट और ये हो चुका है। और उसके बाद सेव के बटन के ऊपर मैं करूँगा क्लिक। अभी और भी एक स्टेप बाकी है, तो यहाँ पे देख सकते हो कि नीचे और भी एक सीनेम है और इसको भी चेंजेस करना है। कौन सी जगह से चेंजेस करना है वही हम लोगों को जाना होगा यहाँ से फर्स्ट पेज के ऊपर, मतलब कि Blogger का जो सेक्शन है उसके ऊपर। तो अगेन हम फास्ट मतलब फास्ट टैब के ऊपर यहाँ पे देख सकते हो कि Blogger की सेकंड नेम सर्वर हम लोगों को कॉपी करना है। यहाँ पे नेम देख सकते हो ये डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं है, कुछ अलग ढंग सा नेम है। तो ये नेम को हमको यहाँ से कॉपी करना है। यहाँ पे एफ एक्स से स्टार्ट करके एकदम जहाँ तक कि कॉमा आपको दिख रही है ना, तो ये कोमा हम लोगों को नहीं लेना है, बट यहाँ से एफ एक्स से बाकी जितना सारा कुछ राइट साइड में डेस्टिनेशन के आगे आप देख सकते हो कि कोमा है, तो इस जगह तक हम लोगों को जो है कॉपी करना है। तो मैं करूँगा इस चीज़ को अभी यहाँ से कॉपी एंड कॉपी करने के बाद अगेन जो है हम लोग को वहाँ पे जा, जाने के बाद हम लोग को पेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी। एफ एक्स से लेकर बाकी एकदम जो है लास्ट में ये एफ तक हमको लेना है। ये टू के बाद जो एफ है और लास्ट में जो कोमा है उसको नहीं लेना है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक हम लोगों ने इसको किया है कॉपी एंड कॉपी करने के बाद बैक चलते हैं यहाँ से अगेन जो है गोडैडी की पेज के ऊपर या फिर गोडैडी वाला जो टैब है उसके ऊपर, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि आपको जो है दोनों टैब में दोनों चीज़ों को पहले से ओपन करके रखना होगा।
तो यहाँ यहाँ से मैं चलता हूँ अगेन। तो यहाँ पे देखो अभी जो है सी नेम दिख रहा था, इसका जो नेम है ना, तो ये नेम जो यहाँ पे जो भी चीज़ें दिखा रहे हैं तो इसको हम लोग को ये एडिट के बटन के ऊपर क्लिक करना है और ये जो होस्ट नेम है तो ये हम लोग को जो यहाँ से चेंजेस करना है। तो पूरा का पूरा इसको जो है उड़ा देना है, जो भी चीज़ है इसको आप पूरा का पूरा कट कर दीजिए। एंड कट करने के बाद इस जगह पे हम लोग को जो है अगेन यहाँ पे हम लोग को जिसको हम लोगों ने अभी अभी कॉपी किया है उसको यहाँ पे करना है पेस्ट, राइट। तो मैं इसको यहाँ से करता हूँ पेस्ट एंड पेस्ट करने के बाद देखिए पेस्ट हो चुका है। एंड अगेन मैं करूँगा इसको, ये जो पॉइंट्स टू है इसको भी हटाना है। मतलब देखिए अगर फिर से फिर से यहाँ से मैं चलता हूँ Blogger के टैब के ऊपर और वहाँ से अगेन मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए अभी ये जो डेस्टिनेशन है, ये डेस्टिनेशन हमको नहीं चाहिए, बट यहाँ से मतलब ये पूरा का पूरा हम लोगों को चाहिए। तो डेस्टिनेशन को छोड़ के उसके आगे जितना कुछ है एकदम इस ब्रैकेट के अंदर डॉट कॉम तक के हम लोगों को कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो इसको भी मैं कर लेता हूँ कॉपी एंड कॉपी करने के बाद अगेन मैं यहाँ से चलूँगा गोडैडी की पेज के ऊपर। देखिए इस जगह को ध्यान से देखिए, कुछ भी अगर चूक मतलब कुछ भी गलती हो जाए ना तो भाई काम नहीं करेगा, चीज़ें काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट्स टू है तो ये हम लोगों को पूरा का पूरा यहाँ से हटाना पड़ेगा। अभी मैं इसको हटाता हूँ एंड उसके बाद जो अभी अभी मैंने कॉपी किया हूँ उसको यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है। चलिए हट गया। अभी हम लोगों को जो यहाँ पे इसी पॉइंट्स टू के ऊपर ये चीज़ों को हम लोगों को पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको सेव कर देना है। जैसे सेव कर देंगे तो ये चीज़ें आपका काम हो चुका है, आपका फाइनलाइज काम हो चुका है। अभी आपको कुछ देर तक यहाँ पे यहाँ पे वेट नहीं करना है, आपको इस जगह को और कुछ नहीं करना है इसके अंदर, ठीक है। तो चलिए इससे हम लोग जो है बैक चलते हैं Blogger की जो पेज है उसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से Blogger के पेज के ऊपर आने के बाद कुछ देर वेट कीजिए। मेरा रिकमेंड है कि आप दो तीन मिनट तक यहाँ पे वेट कर लीजिए। उसके बाद जो यहाँ पे जो सेव का बटन है तो ये सेव के बटन के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। देखिए यहाँ पे नीचे देखिए सेविंग सेटिंग चलिए और सेटिंग जो है अपडेटेड हो चुका है, ठीक है। अभी आपको कुछ चीज़ें करना है। यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें आपको देखिए आपका जो ब्लॉग एड्रेस यहाँ पे आ, मतलब custom domain add हो गया, इसको रिडायरेक्ट करना है। मतलब जो आपका ब्लॉग का एड्रेस है उसके साथ ये custom domain को रिडायरेक्ट करना है, तो इस बटन को आपको जो है ऑन कर देनी है, ठीक है। ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है तो इसको जो है आपको कर देनी है ऑन। एंड ऑन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आ जाओ तो यहाँ पे देखो ये एच टी टी पी एस जो है ये आपको यहाँ पे एनेबल कर देना है, ठीक है। तो इसको एनेबल कर देना और नीचे वाला जो है वो ऑटोमेटिक एनेबल रहता ही है। बस जैसे आप ऊपर वाले को एनेबल कर देंगे तो नीचे भी ग्रीन हो जाएगा। बाकी का जो काम है यहाँ पे देख सकते हो कि आपका blog domain and authority author जो भी है, मतलब यहाँ पे आपका जो है काम लगभग लगभग बन चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करना है। लेकिन मेरा रिकमेंड यही है कि आप कुछ देर वेट कीजिए एंड उसके बाद यहाँ पे कीजिए। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें आ रही है, कुछ एरर्स हो रही है। आप मेरे ख्याल से पाँच सात मिनट दस मिनट वेट कर लीजिए, उसके बाद ट्राई अगेन करेंगे तो ये चीज़ें जो है हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली यहाँ पे लैंड हो जाएगा, ठीक है।
I hope कि इन वीडियो से आपको अच्छा ही सीख मिला है, कुछ भी सीख मिला है तो इस वीडियो को एक लाइक करके जो अभी तक इस वीडियो को देख रहे हो तो एक लाइक तो बनता है यार, <laughs> इतना मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। चलिए बहुत खुश रहिए, दूसरों को ढेर सारे खुशियाँ बांटते रहिए। मैं मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सच में बहुत खुश रहिए। चलिए मैं मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।